आज है हमारा computer science बिहार एस्टेट का computer network का second lecture ठीक है और इसमें हम लोग देखेंगे टोपोलोजी के बारे में ठीक है गाइस तो वीडियो को प्लीज लाइक कर दें देखते हैं हम लोग टोपोलोजी होता क्या है देखिए गाइस टोपोलोजी क्या होता है मतलब जब हम network को connect कर करते हैं network में device को जोडते हैं जैसे more than two computer को या दो या दो से जादा computer को कहीं भी हम लोग connect कर रहा है तो किसी ना किसी मेडियम के दवारा किसी बस के दवारा cable वगर के दवारा हम लोग connect करते हैं तो टोपोलोजी उसका medium होता है किस तरह समलग कर रहा है ठीक है तो different topology होता है हमारा तो जो topology क्या होता है यल न टोपोलोजी क्या होता है there are different types of network ३ी तोपलोजी yours that all the used in our net,고 अंत्वार्ग ठीक हैँ तो तोपी यौ अंत्वार्य क्या होता है there are different types of network topology Years there that are used in network to carry the network Click the network to apply to differ in the structure or layout of the different device computer connected to the network ठीक है तो line topology जो होते हैं generally तीन टाइप के होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं पहला technology हमारा bus topology होता है अब इसके features क्या क्या होंगे bus topology का detail discussion में देखेंगे next होता है हमारा star topology और उसके बाद होता है हमारा ring topology ठीक है अब bus topology क्या होता है देखिए all device are connected through all device on the network connected through a central cable call bus जैसे एक simple सा एक bus हो गया एक cable हो गया और इससे बहुत सारा device जैसे हम लोग connect कर लेंगे तो यह होता है bus topology इसमें क्या होता है the data signal available to all computer connected to bus अब कोई भी अगर कोई भी system अगर information share कर रहा है किसी दूसरे के पास तो यह पूरे bus पर information रहा है कोई भी system उससे ले सकता है उस information को ठीक है उसको हो जाएगा उसके पास उसका रहेगा वहाँ से वो सेंड कर सकता है तो जो भी sender होते हैं उनके पास होता है वो क्या होते है हमारा sender जो information generate करते है ठीक है वो source होता है और जहांब send करना होता है वो destination होता है इस computer on the network checks the destination address as the signal travel through the bus ठीक है अब देखिए हर computer जितना connect होगा सबका तो एक particular address होगा तो the computer whose address matches make a copy of signal and convert into data अब देखिए माल लिजे A computer है और यहाँ पर B computer अब यह इसके पास send किया है तो यहाँ पर bus topology के through तो यह जो data send करेगा इसको इसके पास destination का कुछ address होगा ठीक है तो यह data किस तरह से travel करेगा यहाँ यह बस्ट अपलोजी के through travel करेगा और destination का जिसके पास address रहेगा इसका address रहेगा तो यहीं उस signal को क्या करेगा data में convert करेगा और उसको read करेगा ठीक है और दोनों इंड पर होता है terminator लगा होता है मतलब यहाँ पर जाके data को terminate कर देना है it is good for connecting 15-20 computer हम लोग इसमें connect कर सकते हैं and coaxial cable जो होता है हमारा simple उसी का use किया था बस्ट अपलोजी में उसी में सारे computer connect होता है ठीक है ethernet इसमें protocol जो use किया जाता है protocol क्या होता है sets of rule होता है ज तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे computer और computer एक दूतिंचर लिखा हुआ है तो हर एक का अलग address होगा ठीक है हर एक अपना address होता है अब यह computer इसके पास information share करेगा यानि यह पूरे bus पर travel करेगा information दोनों तरफ प्रमिनेटर लगा हुआ है यहाँ पर information in होता है अब देखिए यह information अगर यहाँ पर आएगा तो जिसके पास जैसे यह source है यह इसके पा send किया या किसी पा send किया तो जिसका match करेगा वो उस data को क्या करेगा वहीं उस data को convert कर सकता है यहाँ पर तो वो जो signal यहाँ पर गया है इस signal को data में convert करेगा और इसको मिल जाए गई है ठीक है एक केबल को move करा दिजिए और सब चीज इसी से connect हो जाएगा इसे ठीक है सारा चीज इसी से connect हो जाएगा नहीं तो एक system यहां connect हो गया इसके तुरू यहां हो गया इसके तुरू यहां हो गया तो एक ring like structure बन जाता है इस device has a receiver और transmitter अब देखिए क्या होता है माल लिजिए यह वाला send किया और इसके पस information जाना है अगर इस deduction में जा रहा है यानि यह sender हुआ यह receiver तो यह क्या करेगा इसके पस क्या होता है receiver और transmitter होता है यह तो data इसके पास ना भेजना है लेकिन यह receive करेगा फिर से यह destination check करके transmit कर इसमें कहीं भी terminator नहीं लगा होता है ठीक है ring network does not have terminator नहीं होता है दस data signal travels in circle इसलिए data का signal को होता है circle में travel करता है कहीं पर in नहीं होता है the computer or device are connected to the ring using twister अब इसमें क्या होता है twister pair केबल होता है या coaxial केबल होता है जैसे bus में coaxial केबल था या fiber optic तीनों का यूज करके इसका यूज किया सकता है इस topology में system को connect करने के लिए the protocol used in implement ring technology token ring होता है और fiber distributed data interface FDDI का यूज की आता है ring technology में connect करने के लिए ठीक है इत्द की जैसे यह हो गया यह सारा computer है हमारा अब यह मान लिजी यह वाला किसी के पास information sent किया इसके पास तो यह किसी भी direction में जाएगा तो सब के पास receiver और transmitter होगा क्योंकि यह यहां तक travel करना ह है तो यह सब के through होके जाएगा देखिए इसमें problem क्या है कि अगर एक system problem में आ गया एक system खराब हो गया तो यह पूरे हमारा डिस्टर्ब हो जाता है network डिस्टर्ब हो गया ठीक है source पहुंशी ने जाएगा यह सारा चीज से मनों difference देख लेंगे कैसे कैसे difference है ठीक है अब यह सारा network को disturb कर देगा ठीक है next आता है हमारा start technology अब देखिए start technology क्या होता है एक यहाँ पर computer रहेगा server जिसको हम लोग बोलेंगे ऐसी से central computer से सारा चीज connect हो जाएगा all device are connected through a central link forming start link structure ठीक है अब देखिए यह server बन गया और इसी से सारा यानि क्या होगा कि यह जो server रहेगा यह minus करेगा जैसे इस सिस्टम का अब सबका destination address इसके पास होगा सारा का address तो यह send करेगा इसका यह check करेगा और उसके पास बेज़ेगा जो destination होगा उसके पास information इस central link is hub और उसको switch बोलाता है central link is a किसके थुरू या तो hub या switch के थुरू यह सारे सिस्टम को एक साथ कनेक्ट कर लिया था the computer are connected the hub, switch, twist, twist pair का या coaxial या fiber optic किसी कभी यूज किया सकता है जैसे star topology में होता था star topology is the most popular topology to connect computers and device in network बहुत famous है यह the ring the common protocol used in star topology ethernet का यहां पे भी उजता है और token ring का या local dog का यूज किया था ठीक है in addition to the bus ring और star topology देखिए अब तीनों topology के अलावा एक mesh topology होता है इसमें क्या होता है most mesh topology में कोई भी हर एक system के पास हर एक किसी दूसरे system का link रहता एक दूसरे से जुड़ा होता है जैसे यहां पर तीन system हो तो यह इससे भी कनेक्ट होगा यह इससे भी कनेक्ट होगा और यह वाला system इससे भी कनेक्ट हो जाएगा ठीक है यह हर किसी के पास अपना connection रहेगा तो देखिए यह start topology हो गया अब यह देखिए यह switch है अब यह switch क्या कर रहा है कि यह switch कर रहा है network को मतलब एक दूसरे से यह connect कर दिया है सब का port यहां पर लगा हुआ है सब एक दूसरे के साथ connect हो गया अब यह information किसी को share करेगा तो इसके हर एक system एक दूसरे से link होता है the term dedicated means क्या होता है link carries traffic only between two device देखिए दो device के बीच में हमेसा यह link बना रहेगा यहां बना गया इसके पास भी राएगा इसके पास भी राएगा इसके पास भी राएगा यह इसके पास भी राएगा ठीक है तो इस तरह से advantage इसका क्या है यूज डेडिकेटेड़ लिन्क गरांटी रहता है कि इस इच कनेक्टेट एक कनेक्षन करेई its on data लोड थीक है अपना डेटा पूद करता है क्वोसरे के सांब सिस्टम में वो क्या होता है यहे座र्ण में इसमें reach ट्राफिक प्रप्रोब्लम होने का जो चांस होता है ठीक है यह इसमें बहुत इक कम हो जाता है अम मेंस टोपलोजी इस रोबोस्ट होता है रोबोस्ट मतलब काफी स्ट्रॉग इसका होता है अगर इसमें कोई system failure हो रहा है या कोई कोई अगर सिस्टम denial一下 टो हुआ जो एक प Kubernetes को हुआ पूरा है तो में है तो हमुरा सिस्टम फुरन डिस्टम पोजा रहे हैं और स्टॉप और सबसे बस नहीं अगर दो सिस्टम खराब रहे हैं प्रोब्ल्म आएगा क्योंक और अब दूसरे के सांथ वह कुछ है ठीक है तो हर किसी के पास हर एक हर एक port से connect रहता है if one link become unavailable देखिए unusual अगर एक link अगर unusual है it doesn't enter in caps sectate the entire system ठीक है यह मतलब दुसरे system को problem नहीं करेगा next है there is a advantage of privacy and security privacy रहता है क्योंकि हर एक के पास एक दूसरे से link रहता है ठीक है disadvantage क्या होता है कि यह amount of cabling number of input output ports ज्यादा चाहिए इसमें क्योंकि cable भी ज्यादा चाहिए हर के connect करने के लिए और input output के लिए सब के लिए ज्यादा चाहिए ठीक है the hardware requires to connect each link can be expensive अब देखिए सब को एक दूसरे सांद लिंक करना है तो कुछ तो hardware चाहिए न तो उसके लिए बढ़ जाता है इसका cost bulk of wiring ज्यादा हो जाता है ठीक है too much space required to accommodate बहुत सारा space required चाहिए देखिए जैसे यह network होगा अब देखिए से कंप्सट आप जितना अब इस network में सिस्टम है सबका लिंक एक दूसरे के सांद जोड़ा हुआ ठीक है तो यह होता है अब देखिए अब देकिए इसमें हुआ क्या थोड़ा सा मलों देख लेंगे कि इसमें difference थोड़ा सा क्या होता है अब जैब जैसे धकी यह मेड्र आपस टोलो टाइस नेश्य तो घेक्द को होता है तो देखें यहां पर भूट अगर हमारे केबल डिश्ट्र होगा बसतो टोलोजी में तभी हम பोरा नेटवर्ड का हमारा दिस्टर्ब हो जाएगा लेकिन यहां पर प्रस्ट अगर तो सिस्टम मेंगा और नइटवर् को डिस्टर्ब नहीं कर सकता है ठीक है गाईस तो विडियो गर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दें ठीक है और प्लीज लिंक है वो डिस्क्रिप्स न बॉक्स में आप देख सकते हैं और आप क्या करेंगे आपको टेलिग्राम डाउनूट करना होगा और वहां से आपको मिल दाएगा बुश्टप 2020 चैनल के नाम से सच करके आप डाउनूट कर सकते हैं ठीक है तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कर देजीगा थैंक्यू वेरिमेंच मिलते हैं नेक्स्ट सेसन में